और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड सब्सक्राइब बटन वीडियो के नीचे दिया गया है, उसको क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल बटन को दबा के send me all notification for this channel को सिलेक्ट करने के बाद सेव बटन को दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो सबसे पहले मिले।
हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आज हम बात करेंगे Redmi Note four के बारे में। और Redmi Note four जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत ही पॉपुलर फोन है, एक ऐसा फोन जो कि बहुत जल्दी बिक जाता है। बहुत सारे लोगों को उसका जो पसंदीदा वेरिएंट है यानी कि sixty four G B four G B RAM वाला जो है वो मिल नहीं पाया है। मेरे भी बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो वो वेरिएंट खरीदना चाहते हैं ग्रे कलर में, लेकिन वो मिलता ही नहीं है। लेकिन आज इस वीडियो में हम Redmi Note four की अच्छी बातों के बारे में बात नहीं करेंगे, वो चीजें आपको बताएंगे जो कि हमने नोटिस की हैं Redmi Note four को एक लॉन्ग टर्म तक टेस्ट करने के बाद, और इसमें जो कुछ कमियां हमें देखने को मिली हैं वो आपको हम बताएंगे। अगेन इस वीडियो का कोई ऐसा पर्पस नहीं है कि मैं Redmi Note four को या फिर Xiaomi को बैश करना चाहता हूं। ये सिर्फ आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आप इन सब चीजों को कंसीडर करें इस डिवाइस को लेने से पहले। Redmi Note four definitely एक अच्छा फोन है, बहुत सारी अच्छी बातें हैं, लेकिन यहाँ पे जो कुछ ऐसी बातें पता चली हैं जो कि शायद आपका डिसीजन इन्फ्लुएंस कर सकती है, या फिर कम से कम आपको पता तो होना ही चाहिए इससे पहले कि आप Redmi Note four लें, ताकि आपको पता चल जाए कि किस तरह के कॉम्प्रोमाइजेस आप करने वाले हैं Redmi Note four में जब आप उसे लेंगे। अगेन हर फोन में कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज होता है, तो यहाँ पे भी कुछ है। और ऐसा ही एक वीडियो हमने Moto G five Plus का भी बना रखा है, तो अगर आपको Moto G five Plus का ये वीडियो देखना है कि उसमें क्या क्या कमी है, क्या क्या कॉम्प्रोमाइजेस हैं, तो वो आप देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है नीचे की तरफ, तो आप उसे जाके देख सकते हैं। अब शुरुआत करते हैं इस वीडियो को और बात करते हैं Redmi Note four की पहली कमी के बारे में। और पहली कमी है यहाँ पे कैमरा। तो ऐसे में देखा जाए तो कैमरा Redmi Note four का इतना अच्छा नहीं है जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। एक पॉइंट एंड शूट कैमरा की तरह अगर आप फोन को यूज करना चाहते हैं, यानी कि आप फोन को सीधा ऐसे पकड़ा और क्लिक कर दिया फोटो, तो ऐसे में फोटो जो है ब्लरी आ सकता है। काफी स्टेबल रह के आपको फोटो जो है लेने पड़ते हैं। और साथ ही साथ जो लो लाइट की परफॉर्मेंस है वो इतनी अच्छी नहीं है Redmi Note four की, चाहे वो फ्रंट कैमरा की बात करें या फिर हम रियर कैमरा की बात करें, तो कैमरा में Redmi Note four definitely weak है और ये तो सबको ही पता है। इसके बाद जो दूसरी चीज हमने नोटिस की है वो है इसका लाउडस्पीकर। Redmi Note four का लाउडस्पीकर बहुत ज्यादा लाउड नहीं है, तो वो एक कमी है। तो ऐसे में हो सकता है कि अगर आपने बहुत लाउड रिंगटोन जो है नहीं लगा रखी है तो दूसरे कमरे से आप इस फोन को ना सुन पाए। हालांकि डे टू डे यूसेज में इतनी दिक्कत इस फीचर की वजह से नहीं आती है और ये डेफिनेटली हर किसी के लिए डील ब्रेकर नहीं है। एक डिसेंट क्वालिटी ऑफ साउंड के साथ तो वो आता ही है, लेकिन बहुत ज्यादा लाउड नहीं है लाउड स्पीकर की साउंड, ये मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा आपको। इसके बाद एक और जो चीज है Redmi Note four में कि एक बड़ी बैटरी मिलती है जो कि बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन साथ ही साथ फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट जो है Redmi Note four में नहीं है। तो ऐसे में अगर आप फोन को चार्ज करेंगे तो एक घंटे से ऊपर का समय लग जाएगा अगर आपको फोन को फुल चार्ज करना है, क्योंकि बैटरी बड़ी है और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट जो है अनेबल नहीं किया गया है। हालांकि हार्डवेयर सपोर्ट करता है लेकिन Xiaomi ने वो अनेबल नहीं किया है, शायद इसलिए कि डिवाइस जो है हीटअप ना हो। तो ये इसकी तीसरी कमी हो सकती है कि आपको टाइम ज्यादा लगता है डिवाइस को चार्ज करने में, खासतौर से जीरो से हंड्रेड परसेंट। अगर बीच में कहीं है तो इतनी दिक्कत जो है नहीं आएगी आपको।
अब बात करते हैं एक और जो चीज जो Redmi Note four में अगेन फिलहाल कमी बनी हुई है, ये कमी इंप्रूव हो सकती थी अगर Xiaomi Redmi Note four को नॉगट के साथ लॉन्च करते, लेकिन Xiaomi Redmi Note four के अंदर नॉगट नहीं आया है और ऐसे में O T A update के थ्रू भी नॉगट अभी तक पुश नहीं हुआ है। तो एक नया डिवाइस, इतना ज्यादा पॉपुलर डिवाइस और उसके अंदर नॉगट जो है अभी तक नहीं है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है और ये Xiaomi की डेफिनेटली एक तरह से गलती है, इसको वो उसे सुधारना चाहिए। हालांकि जब ये डिवाइस सेल हुआ था, जिस टाइम पे ये लॉन्च हुआ था, उस टाइम पे कहा गया था कि विद इन टू वीक्स ये सब हो जाएगा, लेकिन अभी तक O T A update के थ्रू नॉगट का जो अपडेट है वो Redmi Note four पे नहीं आया है, जो कि इतनी अच्छी बात नहीं है। इसके बाद एक और जो कमी है इस फोन के अंदर, जो कि कुछ लोगों ने हमें बताई है और हमने भी नोटिस की है, वो है वॉइस कॉल की जो ओवरऑल लाउडनेस है। यानी कि अगर आप शोर में कहीं, सड़क पे कहीं Redmi Note four use कर रहे हैं और बात कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल अपना जो कान है कवर करना होगा और ऐसे में दूसरा बंदा क्या बोल रहा है वो बहुत अच्छे से आपको सुनाई नहीं देता है। अगर आपका काफी नॉइस है तो एम्बिएंट नॉइस जो है, बेसिकली जो आउटसाइड नॉइस है, उसके अंदर अगर आप कॉल वगैरह रिसीव करेंगे Redmi Note four पे तो आपको वॉल्यूम थोड़ा कम लगेगा और ऐसे में थोड़ी परेशानी आपको हो सकती है और ये एक छोटा सा कॉम्प्रोमाइज जो है हो सकता है आपके साथ। अगेन किसी किसी के लिए तो ये बहुत बड़ा कॉम्प्रोमाइज हो सकता है, लेकिन अगेन ये डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है और आपको किस तरह का फोन चाहिए। तो फिलहाल यही सारी कमियां थी जो कि Redmi Note four की मैं आपको बताना चाहता था। तकरीबन पांच कमी यहाँ पे निकल के आई हैं जो मैंने आपको बता दी हैं, जो कि इसके टेस्टिंग करने के बाद हमें पता चली है। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और आपको कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पे मिली होगी। अगेन मैं बार बार कहना चाहता हूँ, Redmi Note four बहुत अच्छा फोन है। अगेन यहाँ पे कुछ कमियां हैं, लेकिन अगर इन कमियों से आपको इतना फर्क नहीं पड़ता है तो आप डेफिनेटली Redmi Note four ले सकते हैं, और अगर पड़ता है तो वो आपकी मर्जी है कि आप अगर उसे नहीं लेना चाहें तो डेफिनेटली वो भी आपके लिए एक ऑप्शन है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबाइए जो कि वीडियो के नीचे मिलेगा आपको। अगर आपको इस तरह के वीडियो और देखने हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाइए, वो भी आपको वीडियो के नीचे मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।